जान हो दूते हैं शिक्षानरी की एक शड़त चौदरी जो कि रुड़की के साथ साथ पूरे उत्रा खंड का नाम पूरे देश मरोसन किया और यूपे सीएस की तेज रांग लाकर रुड़का शिक्षानरीकर उन्हों नाम रोशन किया है किस तरह से उन्होंने पढ़ाई की क बहुत उपर इस्तर पर लेकर गही हैं इंदुस्तान में शदब चोद्री चलिए उनसे बात करते हैं और आपको परतम देनी कुड़की परिवार की और से बहुत बधाई कि आपने ये मकाम हासिल किया ये मकाम हासिल कैसे किया और आप हमारे चैनल के माध्यम से क्या टीफ्स तो मच कैसी किया मैं पहले हम रहते थे वहां से मैंने इसकोलिंग की थी फिर मैंने बीटेग किया था नाइटी जाल अंदर से उसके बाद दो साल जॉब की और उसके लाद से प्रिपेयर करने तो बच्पन से फोड़ा था कि हाँ यह चीज करनी है करनी है और फिर टाइम मिलत गया तो चीजे बढ़ती आपने बीना कोचिंग की इस तरह से मुकाम कैसे हसिल किया और बच्चों आप क्या संदिश देना चाहिए बीना कोचिंग से तो मुझे लगता है कोचिंग का उतना रोल नहीं होता है आप अपना स्मार्ट वक कर सकते हैं आप देख सकते हैं क्या नेट पर सब कुछ है और फिर उसके बाद आपकी महनत है कि आप कितनी पढ़ाई कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं कितना डेडिकेशन के साथ में आप काम कर रहे हैं आप इसका श्रेक की से देना चाहेंगे तीचर्स या फिर परिवार दोनों ही लोग का बराबर योगदान होता है परिवार आपको मुकाम हासिल करने के लिए एक पीछे कोई ना परदे के पीछे कोई ना कोई एक व्यक्ति होता है जिसे आप यह ताज पहनाना चाहेंगी डेफिनेटली फैमिली का जादा रोल रहता है क्योंकि ठूरू आउट आपकी लाइफ वो आपकी साथ में रहती हों कि यह मुकाम कैसे हासिल करूंगी इस पर आपके कुछ बताना चाहेंगी यह काफी लंबी साइक पूरा एक साल लग जाता है एक साइकल कंप्लीट होने में तो कई बार ऐसे मोमेंट साथ जब आपको लगता है कि अच्छा बहुत लंबा हो गया है हो पा रहा है कि नहीं कर पाएंगे सबके साथ होता है पर मुझे लगता है कि अगर आप लगन के साथ काम कर रहे है मोटिवेशन आपके अंदर है तो आप उस चीज़ को सर्माउंट कर सकता है अभी तो नौर्म ली कर रही है लोग आ रहे हैं लोग आ इच्छा लग रहा है सक्षिस का थोड़ा अब टाइम लेगा शाय सिंकिन होने में तो मुझे थोड़ा तयकीन भी नहीं आ रहा है कुछ चेंज हो गया है बट हाँ अवरॉल सब लोग बहुत खुश है यह थी शदब चोधरी जो कि आई-स कौलिफाइट करके तेज़ी रैंक लाकर शिक्षा रंगरी का नाम रोशन किय हैं ममीन की हमार साथ मौझूद हैं आप आंटी कैसा मैसूस कर रही है बहुत अच्छा लग रहा है बचा कुछ करता है तो खुशी तो होती है बहुत ज्यादा जिस्ते किसे अम्रोह में इन्होंने इंटर किया हाइज स्कूल किया बड़ी कटनाई किसा राध दीन मैनत की न अब आपकी एक बेटी और है जो की दिली पड़ाई गर रही है उनके लिए भी क्या अप्शन है खमते उनके पर छोड़ दिया है कि आप जो करना चाहों कर लिए चोड़ी बेटी है जो उसने अच्छे नमबर रहते टैंट में भी टैंट में उसके टॉपर रही थी तो लो अच्छा नगरी के लिए हसिल किया है जो कि एक बच्चों की शिक्षा नगरी चाहे वो किसी भी बिरादरी वर्क के लोग बच्चे हों और होसलों के साथ साथ उन्होंने जजबे का काम किया है डैंग रूड की ने आज इनका इंटर्वी लिए और आपको दिखा रहे हैं म है केमरा में साथी के साथ रियाज कुरेशी